एलविश यादा और मनीशा रानी की जोड़ी सिर्फ एलविशा को ही नहीं पसंद है सिर्फ एलविशा वाले ही एलविश और मनीशा को पसंद नहीं करते हैं एक न्यूट्रल ओडियन्स है जिनको ना ही अभिशा से मतलब है ना ही एलविशा से वो भी करते हैं एलविशा को और इसकी एक बड़ी वज़ा मैं आपको बताऊंगा लेकिन उससे पहले इस वीडियो को कीजिए maximum लाइक और मैं चाहूंगा इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि professional Elvisha वालों को भी पता चल जाए कि Elvisha क्या है Elvisha is not a fandom Elvisha is an emotion तो इस वीडियो के साथ बने रही है आप भी अन्त तक हमने कभी भी किसी भी fandom को प्रमोटर नहीं किया है अगर आप ये सोच रहे हैं कि we are promoting Elvisha या कोई XYZ fandom तो किसी भी fandom को देख तमाशा TV का चैनल सपोर्ट नहीं करता है बस उस natural chemistry को हमने हमिशा सपोर्ट किया है Elvisha की जो feeling है मनिशा के लिए तो है इसमें कोई भी भूलेंगे और आप सब को पता चलेगा देखो एक बात मैं आपको बताता हूँ जब कोई neutral audience किसी को पसंद करती है न तो उसमें कहीं भी ये नहीं देखा जाता है कि आप किसके fan हो और किसके नहीं fan हो ये fandom की जो लड़ाई हैं वो सिर्फ और से fandom, solos और बहुत सारे लोग क प्यार है कहीं squad है कहीं army है लेकिन नाम आता है एलविशा का देखो एक बात मैं आपको बता दू एलविशा fandom कभी भी toxicity नहीं फैलाया है एलविशा is a very positive fandom और ये बात मैं हमेशा कहते आया हूँ एलविशा जितना positive fandom है न उतना मुझे शायद लगता है कि कोई और positive fandom हो एलव गलत है जितना support एलविशा वालों ने एलविश को किया है न उतना ही जादा 50-50% सब को support किया है मनीशा हो या एलविश हो लेकिन जब solos की बात आती है न तो ये सारे ही लड़ाई जगडे solos से ही शुरू हो रहे हैं यहाँ पर मैं एक छोटी से clip आपको दिखाता हूँ ये तो देखा आपने neutral audience हमेशा एलविशा को पसंद करती है कोई भी भाई बहन के साथ a shipping fandom क्यों चाहेगा और क्यों बनाना चाहेगा एलविशा में वो concept है वो flirting है वो romantic जोड़ी है वो couple वाली feeling है अब मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप अगर audience ही बोल रही है तो कोई भी आपका creator वही करेगा लेकिन हाँ इनकी chemistry तो वही है इनकी chemistry SR के और काजौल वाली है तो यह आपको मानना हो इस बात को accept कर रहे हो ना तो यही सच्चाई है neutral audience इसलिए एलविशा को पसंद करती है क्योंकि इनकी जो chemistry है वो vibe देती है इनकी हर एक चीज match होती है चाहे DC vibe हो बोलने का तरीका हो या फिर flirt करने का हर एक चीज एलविशा वालों का neutral audience को पसंद है अब जो अभिशा में difference है अभिशा को भी हम बहुत पसंद करते हैं अभिशा में कोई बुराए नहीं है लेकिन अभिशा एक दोस्ती वाला एक भाई बैन वाला fandom है यह मैं नहीं कह रहा ह यह चैनल को सब्सक्राइब कीचिए